विनाशक वायरस, जी हां, नमस्कार, R9TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। कोरोना वायरस को लेकर लखनऊ स्वास्थ्य विभाग भी अलर्ट पर आ गया है। एयरपोर्ट हो या डिफेंस एक्सपो, जगह जगह कोरोना की जांच करने की व्यवस्था की जा रही है। राज्य में कोरोना वायरस की जांच मुमकिन हो गई है। लखनऊ में कोरोना वायरस की जांच शुरू की जा चुकी है। केजीएमयू में रिएजेंट आ गए हैं, ऐसे में सैंपल को पुणे नहीं भेजा जाएगा। दरअसल केंद्र सरकार ने केजीएमयू में कोरोना वायरस जांच के आदेश दिए थे, मगर यहां स्थापित बीएसएनएल थ्री लैब में जांच के लिए आवश्यक रिएजेंट नहीं थे, लिहाजा आदेश के बावजूद जांच मुमकिन नहीं थी। रविवार को संस्थान की रिएजेंट मिल गई और सोमवार को लैब में मशीनों का ट्रायल भी किया गया। इस दौरान कर्मचारियों को प्रशिक्षण दिया गया है। तो अब लखनऊ में भी कोरोना वायरस का जिस कदर कहर देखा जा रहा है, उसमें उसकी जांच आराम से की जा सकती है। तो कोरोना वायरस का कहर पूरे देश भर में देखा जा रहा है, पर बात सिर्फ लखनऊ की करें तो लखनऊ में भी कोरोना वायरस के लक्षण की पूरी व्यवस्था की जा चुकी है। लैब भी बनाए गए हैं और जहां पे लैब बनाया गया है वहां इजीली टेस्ट भी किया जा सकता है। और खास करके प्रदेश में लखनऊ की बात करें तो यहाँ पे कोरोना वायरस को लेकर बहुत ही अच्छा व्यवस्था किया गया है। इस पे तमाम अपडेट के साथ हमारे संवाददाता गगन हमारे साथ बने हुए हैं। गगन, आपसे जानना चाहेंगे कि लखनऊ में कोरोना वायरस को देखते हुए क्या कुछ इंतजाम किए गए हैं अलग अलग हॉस्पिटल में?
देखिए, असल में अभी तक जब कोरोना वायरस का कोई अगर चाइना से आता था, उसको अगर उसका सैंपल भेजा जाता था तो वो एनआईवी पुणे भेजा जाता था।
जी। जी।
लेकिन अब यहाँ पर लखनऊ में केजीएमयू में जो बीएसएल थ्री था वहाँ पर रेजेंट नहीं था, लेकिन अब अभिकर्मक आ गया है, यानी कि अब वो सारी व्यवस्था हो गई है कि अगर कोई चाइना से अगर आता है यहाँ पर और उसको कोरोना वायरस की जांच करनी है तो अब पुणे नहीं भेजा जाएगा, बल्कि लखनऊ के ही केजीएमयू की बीएसएल थ्री जो लैब है वहाँ पर जांच हो सकेगी। उसके लिए बाकायदा जो वहाँ पर कर्मचारी हैं उनको ट्रेनिंग दी जा रही है, क्योंकि बिना ट्रेनिंग के ये संभव नहीं है कि किसी भी कोरोना वायरस की जांच की जा सके। इसी के चलते अब लगातार केजीएमयू प्रशासन की तरफ से उन जो लैब टेक्नीशियन हैं या जो लैब में जो डॉक्टर्स होते हैं उनको प्रशिक्षण दिया जा रहा है कि आखिरकार कैसे जाँच की जाती है, जिससे ये सहायता, ये मदद होगी कि जो भी चाइना से अगर कोई भी आता है लखनऊ, उसको आठ से दस दिन का इंतजार करना पड़ता है, तब तक उसको आइसोलेशन में रखा जाता है। लेकिन अब अगर लखनऊ केजीएमयू में जांच हो सकेगी तो आसानी से उसकी जो रिपोर्ट होगी वो जल्दी आ जाएगी और जल्द से जल्द उसको ये पता चल जाएगा कि वो कोरोना वायरस उसके पास नेगेटिव है या पॉजिटिव। इसी के चलते केजीएमयू ने काफ़ी मेहनत की है इसके लिए और अब अब केजीएमयू में भी जो वायरस की जांच होगी वो हो सकेगी।
जी बिल्कुल गगन, तो ये समझा जा सकता है कि केजीएमयू में व्यवस्था जो है वो पूरी तरह से टाइट हो गई है और खबर ये भी सामने आ रही है कि एक सैंपल के तौर पे भी टेस्ट टेस्ट किया गया था जो सफल रहा।
हाँ देखिए बिल्कुल, जो चाइना से एक लड़के स्टूडेंट आई थी भारत में और उत्तर प्रदेश में उसकी जांच की गई थी और उसमें जांच में उसको भले कि नेगेटिव पाया गया है, लेकिन जो सैंपल लिया गया था और जिससे उसका प्रशिक्षण किया गया वो पूरी तरह से सफल रहा है।
जी।
केजीएमयू ने पहला उसका सैंपल प्रशिक्षण किया था वो सफल हो गया है। अब जब प्रशिक्षण हो जाएगा, ती, तीन से चार दिन प्रशिक्षण लगेगा, प्रशिक्षण देने के बाद जो कोरोना वायरस की जाँच होगी अब वो केजीएमयू में हो सकी, क्योंकि फिलहाल केजीएमयू ने पूरी व्यवस्था कर रखी है। एयरपोर्ट लखनऊ के चौधरी चरण सिंह एयरपोर्ट में स्कैनर लगाए गए हैं, जिसमें जितने भी चाइना से जो भी भारत आएगा या लखनऊ आएगा वो स्कैनर से होकर गुजरेगा और जितने भी जो, जो चाइना से भारत आते हैं उनको सबसे पहले अब अगर मान लिया उनका कुछ थोड़ा सा शक होता है या चाइना से आए हैं उनका अगर सैंपल चेक होना है तो उनको डायरेक्ट केजीएमयू लेके जाया जाएगा, जहां पर बी एस एल थ्री जो लैब है वहां पर उनका सैंपल लेकर उनकी जांच की जाएगी और जल्द से जल्द जो जांच रिपोर्ट होगी वो आ जाएगी। अगर नेगेटिव होगा तो उसको वापस घर भेज दिया जाएगा, लेकिन उसको होम आइसोलेशन में रखा जाएगा, क्योंकि कोरोना वायरस ऐसा है कि त्वरित रूप से उसका जो प्रशिक्षण होता है उसके बाद सैंपल आता है, सैंपल लिया जाता है, उसमें त्वरित रूप से नहीं दिख पाता है। इसके चलते आइसोलेशन पर रखा जाएगा। अगर पॉजिटिव आता है तो आगे की जो प्रक्रिया होगी वो केजीएमयू शुरू कर देगा।
जी बिल्कुल गगन, तो लैब टेस्ट के साथ मैं आपसे ये भी जानना चाहूंगी कि हॉस्पिटल में किस प्रकार का इंतजाम किया जा रहा है, आइसोलेटेड वार्ड भी बनाया गया है, इसके साथ क्या कुछ तैयारियां पूरी कर ली गई है केजीएमयू के हॉस्पिटल में?
आप देखिए लखनऊ की बात करें तो ना सिर्फ केजीएमयू, चौधरी चरण सिंह से निकलने के बाद आसपास में कई चार से पांच हॉस्पिटल पड़ते हैं, जिसमें एसजीपीजीआई हो गया, आ, सिविल हॉस्पिटल हो गया, केजीएमयू हो गया।
जी।
यहाँ पर आ, आ, एक, एक पूरा वार्ड रिजर्व रखा गया है कोरोना वायरस के आ, चलते, और जितने भी चाइना से लोग आ रहे हैं उनको अगर थोड़ा सा शक होता है आ, तो उनको उन्हीं वार्ड में जो भी जिस पे भी अवेलेबिलिटी होगी, चाहे वो एसजीपीजीआई हो, सिविल हो या फिर केजीएमयू, वहां पे ले जाएगा। लेकिन जो सैंपल जांच होगा वो केजीएमयू में ही होगा, क्योंकि केजीएमयू में ही ये व्यवस्था लागू की गई। इससे पहले जितने भी सैंपल भारत के किसी भी कोने से लिए जा रहे थे वो पुणे ही भेजे जा रहे थे, क्योंकि पुणे में ही ऐसी व्यवस्था थी। लेकिन अब केजीएमयू में व्यवस्था हो गई है, इसके चलते भले ही वार्ड एसजीपीजीआई या अन्य अस्पतालों में व्यवस्था की गई हो और हाई सिक्योरिटी जोन में है, हाई अलर्ट में है, पर लेकिन जब सैंपल की बात आएगी, अगर सैंपल चेक होना होगा वो केजीएमयू में ही होगा। और केजीएमयू प्रशासन पूरी तरह से मुस्तैद है कि अगर ऐसी कोई सैंपल लेने के लिए या एयरपोर्ट आना है या जो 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 व्यक्ति जो आ रहा है चाइना से उसको अगर केजीएमयू आना है तो बाकायदा एक एम्बुलेंस की भी व्यवस्था की गई है जो एयरपोर्ट से डायरेक्ट केजीएमयू ले जाएगा और उनका सैंपल लेके उनकी जांच शुरू कर दी जाएगी।
जी जी बिल्कुल गगन, आप बने रहे हमारे साथ। चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं आगे। तो ललितपुर में कोरोना वायरस से चीन में फैली महामारी के बाद भारतीयों का चीन से अपने देश लौटने का सिलसिला जो है वो शुरू हो गया है। हाल ही में चीन से लौटे ऐसे एक युवक को परिजनों ने जिला चिकित्सालय ललितपुर में वायरस की संदिग्धता को देखते हुए भर्ती कराया गया। हालाँकि उसमें इस तरह की कोई भी बीमारी के लक्षण नहीं पाए गए हैं। इस मामले में सीएमओ डॉक्टर प्रताप सिंह ने बताया कि युवक की सूचना के आधार पर उसे जिला चिकित्सालय में बनाए गए आइसोलेशन वार्ड में भर्ती कराया गया है, जहाँ मरीज की जाँच की गई है। प्रथम दृष्टया युवक में कोई भी इस तरह की बीमारी के लक्षण नहीं पाए गए हैं, लेकिन संदिग्धता को देखते हुए उसे अभी डॉक्टरों की देखरेख में रखा जाएगा।
डिस्ट्रिक्ट सर्वेलेंस ऑफिसर भी है, उन्होंने बताया कि एक कोई सज्जन जो आया था लड़का, और वो कह रहा था कि हम चीन से जबलपुर पहुँचे थे बाईस जनवरी को। बाईस जनवरी के बाद चूँकि पत्नी उनकी जबलपुर में है तो जी और हम आज ही वो आज जबलपुर से ललितपुर आया और उसको कोई सिम्टम नहीं है ना।
और इसी खबर पे ताजा अपडेट के साथ गगन मिश्रा हमारे संवाददाता बने हुए हैं। गगन, आपसे जानना चाहेंगे कि एक शख्स को लक्षण जब पाया जाता है पर वो उसके बावजूद भी उस पर यदि कोरोना वायरस का कोई भी मतलब कंफर्मेशन नहीं मिल पाता कि इससे कोरोना वायरस का अटैक हो सकता है नहीं, वैसे में डॉक्टरों के इर्द गिर्द में भी रखा जाना नो डाउट बहुत ही कहीं ना कहीं अच्छी बात है, क्योंकि डॉक्टरों की निगरानी में रहना बहुत ज्यादा जरूरी है। ऐसी ही खबर सामने आई है ललितपुर से, तो उसकी क्या कुछ ताजा अपडेट है आपके पास?
देखिए, जो ललितपुर में जिसका सैंपल लिया गया था उसका हालाँकि नेगेटिव आया था, लेकिन उसको पहले शुरुआती दो से तीन दिन हॉस्पिटल में रखा जा रहा है, डॉक्टरों की रेख में रखा जा रहा है, क्योंकि डॉक्टरों का साफ तौर पे कहना है कि कोरोना वायरस अगर कुछ दिन पूर्व ही अगर अटैक करता है तो उतनी जल्दी उसका सैंपल में नहीं आता है।
जी
इसी के चलते उसको पहले तो हॉस्पिटल में रखा जाएगा डॉक्टरों की देख रेख में, और अगर अब मरीज घर जाना चाहता है तो मरीज को साफ तौर पर कहा जाता है कि उसके परिजन मास्क लगा कर रहें और उसको होम आइसोलेशन में रखा जाता है, यानी कि अगर घर पे भी है तो उसको पूर्णतया जिस तरह से हॉस्पिटल में ट्रीटमेंट होता है उसी तरह उसको घर पे भी ट्रीटमेंट दिया जाएगा। किसी प्रकार की उसकी आ, कोई इन्फेक्शन ना हो सके या कोरोना वायरस जो फिलहाल अभी जाँच में नहीं आया है वो फिर से ना आ पाए, और उसकी समय समय पर उसकी जाँच भी की जाएगी, उस, उसका सैंपल केजीएमयू तक आएगा, उसके बाद जाँच की जाएगी। लेकिन फिलहाल ललितपुर के जो पेशेंट था उसका शुरुआती में तो शुरुआती जाँच में तो नेगेटिव आया है, लेकिन कोई और कभी 25 लोग के सैंपल लिए गए थे उत्तर प्रदेश में, उसमें लगभग सभी लोग के नेगेटिव आया, अभी पॉजिटिव नहीं आया है। लेकिन एक जरूर बात की जा रही कि एक स्टूडेंट थी जो जिसका जो जांच की गई थी उसमें पॉजिटिव आया था, वो एन आई एन आई पुणे गया था। उसके बाद अब केजीयू में भी उसका जांच के लिए तैयार है कि अगर उसका सैंपल फिर से जांच की जाएगी, जिसके बाद उसका आगे का उपचार किया जाएगा।
जी गगन, तो आपसे ये समझना चाहेंगे कि जिस शख्स को ललितपुर में बताया गया कि इसे कोरोना वायरस का जो रिपोर्ट है वो पॉजिटिव पाया गया, उसके अभी हालात कैसी बनी हुई है और डॉक्टरों का क्या कुछ कहना है?
देखिए, उसको लगा फिलहाल डॉक्टर की देख देख रेख में रखा जा रहा है, क्योंकि कोरोना वायरस एक ऐसा वायरस है कि किसी को एक व्यक्ति से तो मैन टू मैन होता है और मैन टू मैन में अगर उस व्यक्ति को किसी ऐसे उसको घर भेजा जाएगा या उसके आसपास जो डॉक्टर रहते हैं वो भी काफ़ी अलर्ट रहते हैं, क्योंकि डॉक्टरों की सबसे बड़ी जिम्मेदारी होती है कि किसी तरह वो उसका मरीज भी सुरक्षित रहे और उसका स्टाफ भी सुरक्षित रहे।
जी
इसके चलते अभी फिलहाल हॉस्पिटल में उसको आइसोलेशन में रखा जा रहा है, लगातार उसका उपचार किया जा रहा है, उसको देखरेख की जा रही है किसी प्रकार का इन्फेक्शन ना हो सके और लगातार उसकी जो डॉक्टर हैं वो समय समय पर उसकी जांच कर रहे हैं कि किसी तरह इसका उपचार किया जा सके। फिलहाल डॉक्टर की देखरेख में है।
जी बिल्कुल, योगी सरकार की बात करें तो योगी सरकार भी कोरोना वायरस को लेकर काफी ज्यादा अलर्ट नजर आ रहा है। प्रशासन की तरफ से क्या कुछ तैयारियां चल रही है और किस तरीके से योगी आदित्यनाथ अपने प्रदेश को, उत्तर प्रदेश के लखनऊ शहर को अलर्ट पर रखे हुए हैं?
देखिए, जब से कोरोना वायरस भारत में पॉजिटिव पाया था एक व्यक्ति के, उसके बाद से ही पूरे देश में अलर्ट है, और खासकर उत्तर प्रदेश में, क्योंकि उत्तर प्रदेश में भी काफ़ी संख्या है लोगों की चाइना से आने की और लोग लगातार यहाँ पर आ रहे हैं। इसके चलते योगी सरकार ने जितने भी उत्तर प्रदेश में, चाहे वो जेवर जेवर एयरपोर्ट हो, चाहे उत्तर प्रदेश के लखनऊ का एयरपोर्ट हो, वहाँ पर स्कैनर लगा रखा है। वहाँ पर जो भी चाइना से व्यक्ति आ रहा है उसकी जाँच की जा रही है। उसके बाकायदा उसके बाद जितने भी हॉस्पिटल हैं, जितने भी बड़े हॉस्पिटल हैं, जिसमें एस जी पी जी आई हो गया, के जी एम यू हो गया, वहाँ पर वार्ड सुरक्षित रखे हैं कि एक कोरोना वायरस के लिए एक वार्ड बनाया गया है स्पेशल। साथ ही साथ ये योगी आदित्यनाथ की सरकार की ही then है कि के जी एम यू में बी एस एल थ्री में अभिकर्मक आ गया है, जिससे अब पुणे नहीं भेजा जाएगा सैंपल, अब उत्तर लखनऊ में ही उसकी आसानी से जांच हो सकेगी।
जी
यानी कि योगी आदित्यनाथ की सरकार लगातार कमर कस चुकी है कोरोना वायरस से लड़ने के लिए और लगातार डॉक्टरों को हाई अलर्ट पर रखा गया है।
बिल्कुल
जितने भी कोरोना वायरस से जुड़े जो जो सीनियर डॉक्टर्स हैं उनसे यही कहा गया है कि आप अवकाश ना लें, ताकि अगर इमरजेंसी में कोई ऐसा मरीज आ जाता है जिसको कोरोना वायरस का शक हो, उसको उपचार आसानी से हो सके।
जी
यानी कि योगी सरकार ने कमर कस रखी है। जो स्वास्थ्य मंत्री जयप्रताप सिंह है वो भी लगातार हॉस्पिटल के चक, दौरे कर रहे हैं, जितने भी डॉक्टर्स हैं उनसे लगातार मीटिंग्स कर रहे हैं, चाहे वो स्वास्थ्य मंत्रालय के अधिकारियों से हो।
जी बिल्कुल, और जिस तरीके से सैंपल जांच की व्यवस्था जो लखनऊ में हो गई है उससे कहीं ना कहीं सभी को बहुत ज्यादा फायदा मिलेगा। गगन, आप बने रहे, आप हमारे साथ, आगे भी आपसे इस खबर पे अपडेट लेंगे। वहीं बात करें Firozabad की, तो Firozabad में भी चाइना से लौटे एक युवक को कोरोना वायरस अफेक्टेड संदिग्ध होने पर मेडिकल कॉलेज के आइसोलेटेड वार्ड में भर्ती कराया गया है। प्राथमिक जांच के बाद युवक को दिल्ली रेफर कर दिया गया। युवक इमरान चाइना में कांच का कारोबार करता है। तीन दिन पूर्व ही चाइना से लौटने पर उसे बुखार की शिकायत थी, जिसके बाद उसे जिला अस्पताल में चेकअप के लिए भर्ती कराया गया। जांच के बाद उसको राम मनोहर लोहिया हॉस्पिटल दिल्ली में प्रशिक्षण के लिए रेफर कर दिया गया है।
एक्चुअल में एक इमरान नाम के मरीज हमारे यहाँ आए हुए हैं, छत्तीस साल के हैं ये, और इन्होंने अभी पिछले दिनों चाइना की यात्रा की थी जनवरी माह में। तो वहाँ से लौटने के बाद इन्होंने अभी बताया कि इनको दो चार दिन से खांसी और बुखार आ रहा है। बाकी इनको कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है, हल्की फुल्की खांसी बता रहे हैं और हल्का ही बुखार बताया है इन्होंने, जो कि बुखार भी इनका बुखार की दवाई लेने से ठीक हुआ। तो इन्होंने आए हैं तो हमने इनको आज आइसोलेशन वार्ड में भर्ती किया है। हमारे फिजिशियन इनकी सारी जांच वगैरह कर रहे हैं।
तो कोरोना वायरस को लेकर तमाम अपडेट के साथ गगन तो हमारे साथ लखनऊ से बने हुए हैं, पर इस वक्त रुख कर लेते हैं Firozabad का, जहां हमारे संवाददाता शुभम दुबे भी फोन लाइन पे है। शुभम, आपसे समझना चाहेंगे कि Firozabad में भी एक संदिग्ध की पहचान हुई है कोरोना वायरस को लेकर, तो उसे दिल्ली में रेफर कर दिया गया है, तो अभी उस संदिग्ध की हालात कैसी बनी हुई है? लगता है शुभम से संपर्क नहीं हो पा रहा है, पर गगन आपसे जानना चाहेंगे कि जिस तरीके से मरीजों की पहचान होती है उसे दिल्ली भी रेफर कर दिया जाता है, तो क्या ये समझा जाए कि क्योंकि कोरोना वायरस एक बहुत बड़ा वायरस है, जिस तरीके से फैलता है नो डाउट लोगों की जान तक खतरे में आ सकती है, तो ऐसे में बड़े हॉस्पिटल में रेफर करना कहीं ना कहीं उसकी शुरुआती जो जांच है उसे कहीं ना कहीं लोगों को डर बन जाता है कि कहीं ये बढ़ ना जाए, जिस वजह से उसे जिला अस्पताल या बड़े हॉस्पिटल में रेफर कर दिया जाता है।
देखिए बिल्कुल, अगर हम उत्तर प्रदेश की बात करें तो क्योंकि सीएम योगी आदित्यनाथ कोरोना वायरस पर काफ़ी गंभीर हैं और लगातार वो डॉक्टरों से सलाह भी ले रहे हैं।
जी।
इसी के चलते पूरे प्रदेश में करीब साढ़े आठ सौ बेड रिजर्व किए गए हैं मेडिकल कॉलेज में, और इसी और पीजीआई में भी बेड रिजर्व किए गए।
जी।
इसी की यही गंभीरता दिखाता है कि किस तरह से सरकार गंभीर है, क्योंकि कोरोना वायरस की जब पहचान हुई थी पूरे भारत में, उससे पहले ही कुछ लोग चाइना से आ चुके थे, उनको भी आइसोलेशन उसके डॉक्टर की देखरेख में रखा जा रहा है।
बिल्कुल।
नेपाल से जो लोग आ रहे हैं उनको भी इस लगातार स्कैन किया जा रहा है। लेकिन अगर उत्तर प्रदेश की बात करें, उत्तर प्रदेश में क्योंकि अभी हाल ही में केजीएमयू में वो टेक्नोलॉजी आई है जिससे जांच की जा सके, क्योंकि एम्स है दिल्ली में, अगर यहाँ पर मान लीजिए डॉक्टर किसी मरीज को संदिग्ध पाते हैं और उसकी जांच नेगेटिव आती है तो कोशिश की जाती है उसको एक बार दिल्ली रेफर किया जाए कि वहाँ पर भी एक बार जांच हो जाए, ताकि किसी प्रकार सा कोई सीरियस ऐसा सिम्पटम ना हो कि वो उसको आ,
जी।
बिल्कुल।
कोरोना वायरस हो। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि अगर उसको कोरोना वायरस है और संदिग्ध मान के उसकी रिपोर्ट किसी प्रकार से गलत हो जाती है, वो नेगेटिव आता है, तो वो ना सिर्फ वो व्यक्ति बाकी उसके आसपास जितने भी लोग होंगे, उसके घर वाले होंगे, उनको भी कहना।
जी। बिल्कुल। गगन, आपको रोकना चाहेंगे, आप बने रहे हमारे साथ, क्योंकि Firozabad से जो खबर आ रही है उस पर हमारे संवाददाता फोन लाइन पे शुभम दुबे एक बार फिर से बन गए हैं। शुभम, आपसे समझना चाहेंगे कि जिस तरीके से मरीजों को रेफर करना पड़ रहा है और अभी हाल ही में खबर सामने आई कि Firozabad के एक मरीज को दिल्ली रेफर किया गया, तो क्या समझा जाए कि आसपास के हॉस्पिटल में इतनी व्यवस्था नहीं है, सरकार मुस्तैद नहीं है कि जिसे जिस वजह से जो संदिग्ध है, जो मरीज है, उसे रेफर करना पड़ रहा है?
जी मैं बिल्कुल आपको निश्चित तौर पर बता दूँ कि Firozabad से लेकर अन्य जिलों की जो स्थिति है जिला अस्पतालों की, वो जो साधारण इलाज है उसमें भी कोताही बरती जाती है और ये जो वायरस है ये काफी गंभीर मामला है, लेकिन फिर भी जिला अस्पताल से लेकर अन्य जिलों की बात की जाए तो किसी में भी कोई भी तैयारी कोरोना वायरस को लेकर पहले से नहीं की गई थी, जिसकी वजह से जो ये मरीज थे Firozabad में उन्हें दिल्ली रेफर किया गया है।
जी। बिल्कुल। जी। जी, तो अभी मरीज की स्थिति कैसी बनी हुई है?
जी मैं बता दूँ, मरीज अभी अस्पताल में एडमिट कर दिए गए हैं और उनकी स्थिति सामान्य है और उनका उपचार राम मनोहर लोहिया हॉस्पिटल में किया जा रहा है।
जी बिल्कुल शुभम, बहुत बहुत शुक्रिया तमाम अपडेट के लिए। चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं खबरों में आगे। कोरोना वायरस के अब साइड इफेक्ट नजर आने लगे हैं। आगरा के जूता उद्योग पर इसका असर नजर आ रहा है और चीन से 15 करोड़ से ज्यादा कच्चे माल आयात होते हैं, लेकिन अब भी ये आयात बंद है, जिसकी वजह से उद्योग का नुकसान हो रहा है।
कोरोना वायरस की वजह से चीन में 300 से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है और कोरोना वायरस का डर पूरी दुनिया में देखा जा रहा है, जिसका असर बिजनेस पर भी पड़ रहा है। भारत में भी कोरोना वायरस का डर हावी है और इसका असर भी होना शुरू हो गया है। ताजनगरी आगरा पर कोरोना का सबसे ज्यादा असर देखा जा रहा है। आगरा का जूता उद्योग चीन से हर महीने 15 करोड़ का कच्चा माल मंगाता है, लेकिन अब कोरोना की वजह से आयात नहीं हो रहा, जिसकी वजह से जूता व्यापारियों के साथ-साथ निर्यात पर भी असर देखा जा रहा है।
कोरोना वायरस एक बड़ी तेज़ी से फैल रहा है चाइना में और उसके फैलने से जो इंडियन फुटवेयर इंडस्ट्री है या जैसे आगरा का उद्योग माना जाता है, सबसे बड़ा है India में, उसमें बहुत फ़र्क पड़ेगा क्योंकि जितनी मीडियम स्केल और स्मॉल स्केल इंडस्ट्री है उसके ऊपर ज़्यादा फ़र्क पड़ रहा है। 10-15 आप बड़े एक्सपोर्टर्स को छोड़ दें तो जितने डोमेस्टिक वाले हैं उनके ऊपर भी बहुत फ़र्क पड़ रहा है क्योंकि जो चाइना से माल आता है वो एक तो सस्ता होता है, कंपेटिटिवनेस बढ़ जाती है और जो आजकल हमारे यूरोप में माल जाते हैं वो भी प्राइस कॉन्शियस हैं बायर्स।
इसलिए हमें ये लगता है कि चाइना से अगर माल आना बंद हो गया, कोरोना वायरस पे लगाम नहीं लगाई गई, तो हमारा जूता निर्यात होने में भी बहुत प्रॉब्लम्स है।
आगरा के जूतों की यूरोपीय देशों में काफी मांग है और हर साल 3,500 करोड़ रुपयों के जूतों का निर्यात होता है और कच्चा माल चीन से आयात होता है। माल आयात करने वाले व्यापारियों का कहना है कि अब कुछ ही दिन का स्टॉक बचा है, अगर जल्द ही कोरोना वायरस पर जल्द काबू नहीं पाया गया तो उन्हें काफी नुकसान झेलना पड़ सकता है।
India की शू इंडस्ट्री जो है वो चाइना पे बहुत डिपेंडेंट है, क्योंकि बहुत सा मटेरियल चाइना से आता है। ख़ास करके जो जूते हैं वो डोमेस्टिक मार्केट के लिए वो भी बहुत आते हैं। यहाँ पे रॉ मटेरियल आता है। जैसे मिसाल के तौर पे हम यहाँ पे ये सोल जो ले रहे हैं, ये सोल का जो ये मोल्ड है, ये मोल्ड चाइना से बनता है। अगर ये मोल्ड नहीं आएगा तो सोल भी नहीं बनेंगे, अगर सोल नहीं होगा तो हमारे जूते भी नहीं बनेंगे। इसी तरह से अंदर की जो लाइनिंग है, ये सिंथेटिक लाइनिंग जो है ये चाइना से बहुत इंपोर्ट होती है, टेक्सटाइल इंपोर्ट होता है और बहुत सारी छोटे छोटे मटेरियल है जो जूते की इंडस्ट्री में लगते हैं।
चीन कोरोना वायरस की चपेट में है और भारत में भी कोरोना के तीन मामले सामने आ चुके हैं। इस डर के बीच बिजनेस पर भी असर देखा जा रहा है और आगरा का जूता उद्योग सबसे ज्यादा प्रभावित हो रहा है।
चीन से फैले कोरोना वायरस की वजह से ताजनगरी आगरा का जूता उद्योग पूरी तरह से प्रभावित हो रहा है, क्योंकि जूता उद्योग से जुड़े लोग चीन से कच्चा माल आयात करते हैं। जानकारी के मुताबिक जूता उद्योग चीन से लगभग 15 करोड़ रुपए का हर महीने कच्चा माल मंगाते हैं। तमाम तरह के कंपोनेंट चीन से आते हैं, लेकिन कोरोना वायरस फैलने की वजह से अब इस माल पर रोक लग चुकी है। जूता उद्योग से जुड़े लोगों का साफ तौर से कहना है कि अगर कोरोना वायरस पर रोक नहीं लगती है या इसका कोई इलाज नहीं तलाशा जाता है तो शायद ताजनगरी आगरा के जूता उद्योग को काफी नुकसान होगा। आगरा से Shiv Chauhan, R9TV, Uttar Pradesh.
बिल्कुल, तो ऐसे में रोक लगाना बहुत ज्यादा जरूरी है और इस खबर पे हमारे साथ लगातार हमारे संवाददाता गगन मिश्रा भी बने हुए हैं। पर एक नजर डालते हैं बड़ी खबर का। बड़ी खबर ये सामने आ रही है कि वाराणसी में भी कोरोना वायरस की दहशत नजर आ रही है। चीन से आया युवक जांच के लिए आइसोलेशन वार्ड में भर्ती बताया जा रहा है। तो वाराणसी, वाराणसी में भी कोरोना वायरस को लेकर एक संदिग्ध का मामला सामने आया है। कोरोना वायरस की जांच के लिए भर्ती को भर्ती कर दिया गया है युवक को। अस्पताल प्रशासन का दावा नहीं मिल रहा है वायरस के लक्षण। एहतियात के तौर पर खून का सैंपल पुणे भेज दिया गया है। तो बड़ी खबर आपको वाराणसी से बता रहे हैं, जहां पे कोरोना वायरस की दहशत फैलती हुई नजर आ रही है।
चीन से आया युवक जांच के लिए आइसोलेशन वार्ड में फिलहाल भर्ती है, पर अभी डॉक्टरों का दावा है कि अभी कोई भी लक्षण नहीं मिल रहे हैं। फिलहाल उसके खून का सैंपल पुणे भेज दिया गया है। अब सैंपल जांच होने के बाद ही पता चलेगा कि आखिर में ये जो रिपोर्ट है वो पॉजिटिव है या नहीं। तो एहतियात के तौर पर खून का सैंपल भेज दिया गया है। वाराणसी से भी एक खबर सामने आ रही है। तो कोरोना वायरस का कहर पूरे देश भर में धीरे धीरे बढ़ता ही जा रहा है। यूपी की बात करें तो लखनऊ से भी एक ताजा अपडेट के सामने आ रही है, जिसमें एक शख्स को कोरोना वायरस की लक्षण का पता चला है, जिसे भर्ती कराया गया आइसोलेशन वार्ड में, पर अभी सैंपल के लिए, खून का सैंपल के लिए पुणे भेज दिया गया है। तो बड़ी खबर वाराणसी से, वाराणसी में भी कोरोना वायरस की दहशत नजर आ रही है। चीन से आया युवक जांच के लिए आइसोलेशन वार्ड में भर्ती कराया गया है। और इस खबर पे ताजा अपडेट के साथ हमारे संवाददाता राजू श्रीवास्तव हमारे साथ फोन लाइन पे बने हुए हैं। राजू, आपसे जानना चाहेंगे कि अब तो वाराणसी से भी खबर आ रही है कोरोना वायरस को लेकर, अभी क्या कुछ अपडेट है, डॉक्टर्स क्या कुछ कह रहे हैं शख्स को लेकर?
देखिए, अभी हमारी यहाँ के सीएमएस से बातचीत हुई, उनका कहना है कि ब्लड के सैंपल लेके भेज दिए गए हैं जांच के लिए।
जी।
जांच में जब तक सैंपल की पुष्टि नहीं हो जाती कि इस तरीके की कोई चीज है तब तक इसे कंफर्म न माना जाए। हालांकि तरीके से एक रियायत बरतने की कोशिश की जा रही है, एक जो प्रिकॉशन लेने की जरूरत है वो दिखाया जा रहा है यहाँ पर, और कहीं ना कहीं उस वार्ड को पूरी तरीके से सुरक्षित कर दिया गया है। कोई भी वहाँ अननोन पर्सन या कोई परिजन, मरीज का परिजन भी वहाँ जाने से मना किया जा रहा है।
जी।
फिर भी चीजें है तो उसको प्रॉपर वे में उसका इलाज हो सके, वो चीजें बढ़े ना, इसका ध्यान रखा जा रहा है यहाँ पर। और कहीं ना कहीं पूरी तरीके से यहाँ का स्वास्थ्य महकमा जो है वाराणसी का, वो पूरी तरीके से तत्पर तैयार है। किसी भी तरीके का कोई भी पेशेंट आता है तो उसके इलाज के लिए। जी
जी, तो कोरोना वायरस से निपटने के लिए हॉस्पिटल में क्या इंतजाम किए गए हैं, क्योंकि खून की जांच के लिए तो सैंपल पुणे ही भेजना पड़ा, क्या कुछ तैयारियां हैं हॉस्पिटल में?
देखिए, इसके लिए एक अलग से वार्ड बना दिया गया है और उस वार्ड में वो सीनियर ही डॉक्टर जाएंगे, उसके अलावा कोई वहाँ प्रवेश नहीं करेगा।
जी।
और ऐसे में ब्लड का जो सैंपल है वो पुणे भेज दिया गया है जांच के लिए। हालांकि जो एक सिम्टम्स होते हैं वो अभी तक डॉक्टरों के मुताबिक नहीं दिख रहे हैं इसके अंदर, पेशेंट के अंदर। तो कहीं ना कहीं चिंता की विषय जो लोगों के दिल में था, दिमाग में था, वो नहीं दिख रहा है यहाँ पे।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया राजू तमाम अपडेट के लिए। और इस खबर पे लगातार हमारे साथ गगन भी बने हुए हैं। गगन, आपसे जानना चाहेंगे, आप लगातार इस खबर पे अपडेट ले रहे हैं, आपसे ये समझना चाहेंगे कि आप डॉक्टर से भी मिल रहे हैं, पर इसके लिए डॉक्टर की तरफ से कुछ बातें ऐसी कही जा रही है क्या? क्योंकि कोई भी बीमारी सामने आती है तो प्रिकॉशन के तौर पर डॉक्टर बोलते हैं कि आप ये करें ये ना करें, तो प्रिकॉशन या सिम्टम्स की बात करें तो डॉक्टर ने इसको लेकर कुछ कहा है क्या?
पहले हम एक साफ इस बात तो कर दें कि जिस तरह से लगातार जो जिलों में या उत्तर प्रदेश, पूरे उत्तर प्रदेश में खबरें आ रही हैं कि कोरोना वायरस को लेकर संदिग्ध माना जा रहा है या उसकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई है, तो फिलहाल जो सरकारी आंकड़े हैं, जो उत्तर प्रदेश हेल्थ डिपार्टमेंट आंकड़े दे रहा है, उसमें साफ तौर पर यह जरूर कहा जा रहा है कि संदिग्ध पाए जाते हैं, यानी कि जो एयरपोर्ट से थर्मल जो स्कैनर है उससे निकलता है वो संदिग्ध पाया जाता है।
जी। जी।
संदिग्ध वो होते हैं जिनको बुखार या सर्दी जुकाम या खांसी होती है या, या सीने में दर्द होता है।
जी बिल्कुल, तो इलाज के और या ब्लड सैंपल के बाद ही पता चलेगा कि आखिर में जो मरीज है उसकी जो जांच होनी है वो पॉजिटिव रिपोर्ट में आ रही है या नेगेटिव में। बहुत बहुत शुक्रिया गगन तमाम अपडेट के लिए। चलिए बढ़ते हैं आगे। तो कोरोना वायरस झेल रहे चीन के वुहान शहर से भारत लाए गए भारतीय छात्रों की खुशी का ठिकाना नहीं है। अब वो राहत की सांस ले रहे हैं। उन्होंने अपनी खुशी का इजहार डांस करके जताया है। इन छात्रों को हरियाणा के मनेसर स्थित भारतीय सेना के विशेष निगरानी केंद्र में रखा गया है। भारत ने कोरोना वायरस से प्रभावित वुहान शहर में रविवार को 323 भारतीयों और मालदीव के सात नागरिकों को लेकर एयर India का दूसरा विमान दिल्ली पहुंच चुका है और इसके साथ ही अब तक वहां से छह सौ चौवन लोगों को भारत ले जाया जा चुका है। चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं आगे। तो केरल में कोरोना वायरस के तीन मामलों की पुष्टि होने के बाद प्रदेश राज्य की आपदा घोषित कर दिया गया है। राज्य में अलर्ट जारी कर दिया गया है और स्वास्थ्य विभाग के सभी कर्मचारियों की छुट्टियां जो है वो भी रद्द कर दी गई है। सरकारी अस्पताल की ओर से जारी चिकित्सकीय बुलेटिन में कहा गया है कि जिन छात्रों को ये संक्रमण होने की पुष्टि की गई है उनके स्वास्थ्य की स्थिति संतोषजनक बताई जा रही है। इससे पहले चीन के वुहान में पढ़ने वाले दो छात्रों को त्रिशूर और अलाप्पुझा में कोरोना वायरस से पीड़ित होने का पता चला था।
Ours is the most conservative society, Indian society. So many beliefs, false beliefs are there. But we are trying to make them aware about this thing. That family now obeyed us. Uh, that uh, uh, family who are not willing to, who were not willing to take medicine, now they are taking medicine. I think we can teach them. We can make them aware.
तो चीन के वुहान शहर से शुरू हुआ कोरोना का कहर धीरे धीरे भारत में भी पहुंच गया है। कोरोना वायरस का कहर जारी है और चीन में अब तक 426 लोगों की कोरोना वायरस से मौत हो चुकी है। इसको देखते हुए भारत सरकार ने अपने नागरिकों के लिए चीन जाने को लेकर नई ट्रैवल एडवाइजरी भी जारी कर दी गई है। इसमें भारतीय नागरिकों से चीन की यात्रा करने से परहेज करने को भी कहा गया है। चलिए तो इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। बने रहिए R9TV के साथ सिर्फ खबर के लिए।